हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज मैं रविंद्र ग्रेवाल आपके लिए लेके आया हूँ और नई वीडियो, जिसके अंदर आज हम आपको बताएंगे कि जो आपका eRickshaw का जो कंट्रोलर होता है, इसके अंदर जो ज़्यादातर फॉल्ट होता है वो आपका मॉसफेट सेक्शन और ड्राइव से होता है। तो इसका जो ड्राइवर सेक्शन होता है उसका सर्किट कैसे काम करता है और किस प्रकार का जो है ड्राइवर सेक्शन, कहाँ पे आपका ये जो है ड्राइवर सेक्शन होता है, कैसे आप इसको जल्दी से जल्दी जो है रिपेयर कर सकते हो। क्योंकि हम देखते हैं कि ज़्यादातर पैंसठ से सत्तर परसेंट जो है हमारे कंट्रोलर जिनमें आपकी जो है समस्या आती है कि हमारी मॉसफेट ख़राब होती हैं। जब आपकी मॉसफेट जब कभी भी किसी भी कंट्रोलर की अगर ख़राब होती हैं तो उसका ड्राइवर सेक्शन साथ साथ ज़रूर जो है आपको चेक कर लेना चाहिए। कई बार समस्या ये आती है कि आप नई मॉसफेट चेंज कर देते हो लेकिन फिर भी वो मॉसफेट दोबारा से क्या हो जाती है, फिर से ख़राब हो जाती है। तो ऐसी कंडीशन में उसका जो है ड्राइवर सेक्शन जो है ख़राब होता है अगर मॉसफेट आपकी बार बार ख़राब होती है तो। तो इसके अंदर आज हम ड्राइवर सेक्शन के बारे में ही जानेंगे इस वीडियो में कि एक इसका जो ड्राइवर सेक्शन है वो उसका सर्किट किस प्रकार का जो डिजाइन होता है और उसको आप कैसे जो है इजीली चेक कर सकते हो या रिपेयर कर सकते हो। तो अगर इसके इसके कंट्रोलर में अगर ड्राइवर सेक्शन की बात करें तो ड्राइवर सेक्शन इसके अंदर छह ड्राइवर सेक्शन होते हैं, तीन अपर की साइड और तीन लोअर चैनल लोअर चैनल की तरफ। अगर अपर की बात करें, जिस तरफ आपकी इस कंट्रोलर में जो मेन जो रेड वायर लगी हुई होती है, इस तरफ जो मॉसफेट आपके लगे हुए हैं रेड वायर की तरफ, वो आपका अपर चैनल होता है। और जिस तरफ आपकी ब्लैक वायर होती है उस तरफ जो मॉसफेट लगे हुए होते हैं इसके अंदर, वो आपका लोअर चैनल होता है। तो इस इसके अंदर जो है बारह मॉसफेट आपके लोअर की तरफ होते हैं और बारह ही मॉसफेट आपके अपर चैनल की तरफ कंट्रोलर के अंदर होते हैं। अब उन बारह मॉसफेट में भी चार चार का पेयर बनाया जाता है, चार चार वायर का जो है पेयर होता है, जिसके अंदर हम जो है तीन आपके अपर साइड के ड्राइवर सेक्शन होते हैं और तीन आपके लोअर साइड के इसके अंदर जो है ड्राइवर सेक्शन होते हैं। तो हम आज इस ड्राइवर सेक्शन, ये जो यहाँ पे देखिएगा एक छोटा सा जो सर्किट इसके अंदर अगर आप देख पाओ तो ये जो छोटा सर्किट है ये आपका ड्राइवर सेक्शन है।
ये पूरा जो ड्राइवर सेक्शन है, यही जो इन चार मोसफेट को आपकी जो अपर साइड की है, जो इस वायर के साथ जो आपकी ब्लू वायर के साथ जो ये चार मोसफेट लगी हुई है, इनको ये ऑपरेट करता है, इनको ये कंट्रोल करता है। ऑन ऑफ करवाने का काम, ड्राइव करने का काम इसी ड्राइवर सेक्शन का होता है। तो आज हम जो है अपर साइड का जो ड्राइवर सेक्शन होता है उसी के बारे में पढ़ेंगे। हमने एक छोटा सा सर्किट भी बनाया हुआ है। पहले हम सर्किट के थ्रू आपको बताएंगे कि कैसे जो है अपर साइड का जो आपका ड्राइवर सेक्शन होता है उसमें किस प्रकार आपके कंपोनेंट्स लगे हुए होते हैं और वो आपका जो ड्राइवर सेक्शन है उसको आप कैसे जो है चेक कर सकते हो। तो ये देखिए हमने जो है कुछ diagram जो है पहले से बना के रखा हुआ है, आगे का देखते हैं। इसके अंदर देखिएगा, हम आपको बताते हुए चलते हैं। ये मोसफेट है, इसके अंदर ये चार मोसफेट इसके अंदर लगी हुई है। तो देखिएगा चार मोसफेट के लिए, जैसा कि हमने बताया था कि चार मोसफेट के लिए एक ड्राइवर सेक्शन जो है होता है। जैसा कि हमने सर्किट अभी बनाया है बोर्ड पे, ये अपर ड्राइवर सेक्शन है। वैसे भी ये आपका अपर साइड का जो है ड्राइवर सेक्शन है, या बोल सकते हैं हम जिस तरफ आपकी रेड वायर से सप्लाई आती है, तो रेड वायर से जो सप्लाई आती है वो इन मोसफेट के ड्रेन पर आती है। आप यहाँ मान सकते हो इनके ड्रेन पे क्या आती है, पॉजिटिव 48 वोल्ट। ये सब आपस में जुड़े हुए होते हैं एक कॉपर के जंपर के द्वारा। वो भी आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से ये आपस में सब मोसफेट पे 48 वोल्ट आपकी पॉजिटिव 48 वोल्ट आई हुई है। और ये जो इसके सोर्स है, ये क्या है, ये ये गेट होता है, ये ड्रेन और ये सोर्स। तो ये मोसफेट के सोर्स जितने भी हैं ये भी आपस में क्या होते हैं, मोटर वायर से ज्वाइंट होते हैं। ये सारे वायर आपके मोटर वायर से ज्वाइंट होते हैं। यहाँ हम इनको एम लिख के जो है मोटर वायर को दिखा रहे हैं, या फिर हम इसको ज्वाइंट करके ही दिखा देते हैं। ये सर्किट में जो है इस प्रकार से एक दूसरे से सारे के सारे वायर आपके ज्वाइंट होते हैं। सोर्स सारे ऐसे ज्वाइंट होते हैं। ऐसे ही आपकी जो पॉजिटिव जो 48 वोल्ट है, यानी कि जो ड्रेन की पिन है वो भी आपस में इनकी ज्वाइंट होती है, ताकि हर एक मोसफेट को जो है ड्रेन पर 48 वोल्ट पॉजिटिव सप्लाई मिलती है। लेकिन वो जब आपकी मोटर वायर को डायरेक्ट नहीं जाती, क्योंकि उसके लिए आपको ये इस ड्राइवर सेक्शन जो है इस मोसफेट को ऑपरेट करता है। जब इसके गेट पे ड्राइवर सेक्शन सिग्नल भेजता है तो ये आपकी मोसफेट जो है ऑन होती है, और ऑन होने पर जो है ये सिग्नल जो है 48 वोल्ट जो है ये आपकी ड्रेन से सोर्स को पास होके जाती है और आपकी मोटर रन करना स्टार्ट करती है।
तो देखिएगा इस सर्किट के अंदर हम देखेंगे कि हर एक मोस्फेट के गेट के साथ एक एक रजिस्टर लगा हुआ होता है। ये जो रजिस्टर होता है जो गेट के साथ लगा हुआ है, ये आपका जीरो ओम से और दस ओम के बीच में होता है। अगर जीरो होगा तो ये तीनों मतलब सेम वैल्यू के रजिस्टर होते हैं। अगर एक अगर जीरो का लगा हुआ है किसी सेक्शन में तो उसमें चारों रजिस्टर आपको जीरो ओम के ही दिखेंगे। अगर आपको पांच ओम का एक रजिस्टर ये है तो ये चारों ही क्या होंगे आपके सर्किट के अंदर पांच ओम के होंगे। कई जो रिपेयर करने वाले होते हैं वो इनकी जगह क्या करते हैं कि ये जम, ये फ्यूज रजिस्टर है तो इसकी जगह जंपर लगा देते हैं, जो कि हमें जो है नहीं लगाना चाहिए। अगर रिपेयर करते हैं तो हमें रजिस्टर चाहिए जीरो ओम का हो, उसके लिए हमें जीरो ओम का ही रजिस्टर जो है लगाना चाहिए। अब जो इसके बाद जो ये रजिस्टर लगा हुआ है, ये वाला रजिस्टर है आपका, ये आपका सौ ओम, यहाँ अड़तालीस वोल्ट से लेकर अड़तालीस ओम से लेके सौ ओम तक का जो है रजिस्टर होता है। किसी में अड़तालीस ओम का लगा हुआ, किसी में पचास ओम का, किसी में इक्यावन ओम का। वैसे ज्यादातर अगर बात करें तो इसमें सौ ओम का जो है रजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ होता है। नेक्स्ट अगर कंपोनेंट्स की बात करें तो ये हमने जो है डायोड बना रखा है, ये यहाँ पे नॉर्मल डायोड होता है। कोई भी आप नॉर्मल डायोड यहाँ पे इसके इस सर्किट के अंदर आप जो है लगा सकते हो। नेक्स्ट अगर ट्रांजिस्टर की बात करें तो ये एक पीएनपी ट्रांजिस्टर लगा हुआ है यहाँ पे, और ये भी आपका जो है पीएनपी ट्रांजिस्टर का यूज किया गया इस सर्किट के अंदर। यहाँ एक जो है डायोड लगा हुआ होता है इस सर्किट में, ये आपका एम सेवन जो है डायोड होता है, ये थोड़े बड़े साइज में होता है। और ये यहाँ एक जो ट्रांजिस्टर है ये आपका एनपीएन ट्रांजिस्टर है। तो इस प्रकार से इसके अंदर देखिए तीन ट्रांजिस्टर लगा रखे हैं, और ये जो रजिस्टर है ये आपका ज्यादातर आपको पाँच सौ दस ओम के आसपास जो है वैल्यू इसकी मिलती है। और इस ट्रांजिस्टर के साथ ये आप देख पा रहे होंगे ये वाले रजिस्टर आपको टू पॉइंट टू किलो ओम या फिर वन पॉइंट फाइव किलो ओम के आसपास की जो है रजिस्टर आपको मिलते हैं। ये जो ये जो चौदह, यहाँ से आपकी चौदह वोल्ट की जो है सप्लाई इन होती है, इनपुट होती है इस सर्किट के अंदर। यही चौदह वोल्ट जाके मॉस्फेट की गेट को क्या करते हैं, इनेबल करते हैं। ये चौदह वोल्ट की जो सप्लाई है ये आपकी रेगुलेटर आईसी से आती है।
रेगुलेटर आईसी की पिन नंबर तीन से आती है। ये रेगुलेटर आईसी इसमें लगी हुई होती है अठहत्तर एल जीरो फाइव। ये जो है आईसी लगी हुई होती है, इसकी जो तीन नंबर यानी कि जो इनपुट पिन है उसी से जो है ये चौदह वोल्ट आपके इस सर्किट के अंदर आते हैं। ये जो आपकी छह ड्राइवर सेक्शन है, छह की छह ड्राइवर सेक्शन को ये चौदह वोल्ट वहीं से आपको जो है आते हैं, जो आपकी मोसफेट को जो है इनेबल करेंगे। अब यहाँ जो है ये जो हमने इस तरफ जो रजिस्टर लगा रखे है ये आपका एमसीयू से आता है। यहाँ सिग्नल आता है एमसीयू से। एमसीयू इस सारे सर्किट को जो है, पहले एमसीयू इस सर्किट को ड्राइवर सेक्शन को सिग्नल भेजती है। ड्राइवर सेक्शन जो सेक्शन है वो आपके मोसफेट को इनेबल करता है और मोसफेट जो है आपके ड्रेन टू सोर्स अड़तालीस वोल्ट भेज के जो है मोटर को आपका ऑन करती है। तो इसमें देखिएगा ये जो ट्रांजिस्टर है ये इसका बेस है, ये कलेक्टर, ये एमीटर, ऐसे ही ये इसका बेस, कलेक्टर और एमीटर, ये बेस, ये कलेक्टर और ये एमीटर। तो ये सर्किट काम कैसे करता है थोड़ा इसके बारे में जानते हैं कि ये सर्किट जो होता है ये काम कैसे करता है। तो देखिएगा ये जो आपकी 14 वोल्ट है ये यहाँ से डायरेक्ट इस जो पीएनपी ट्रांजिस्टर है इसकी एमीटर पर भी 14 वोल्ट आती है और एक रजिस्टर के थ्रू इसके बेस को भी क्या मिलती है हमें 14 वोल्ट, और यही 14 वोल्ट इस कलेक्टर पे भी रहेंगी क्योंकि ये एक ही ट्रैक पे आपस में जुड़े हुए हैं। अब जो एमसीयू होता है, एमसीयू से सिग्नल आता है zero one zero one zero one, यानी कि पॉजिटिव और नेगेटिव जो है सिग्नल आते हैं एमसीयू से। ये मान सकते हैं कभी जीरो आई, कभी दो वोल्ट, कभी, क्योंकि पांच वोल्ट पे तो खुद ही ऑपरेट होती है, तो ऐसे ही जो है वोल्टेज आते रहते हैं सिग्नल के रूप में, zero one positive negative positive negative का करके सिग्नल आते हैं। तो आपको पता है कि अगर एनपीएन ट्रांजिस्टर है और उसको इनेबल करना है एनपीएन ट्रांजिस्टर, तो उसके लिए बेस पे चाहिए हमें पॉजिटिव वोल्ट। जैसे ही अगर इसके बेस पे अगर पॉजिटिव वोल्ट आती है इस ट्रांजिस्टर के बेस पे, तो ये जो आपकी 14 वोल्ट होती है जो बेस और कलेक्टर पे हैं, ये आपकी सारी जो कलेक्टर टू एमीटर ग्राउंड हो जाती हैं। ग्राउंड होने के कारण जो है बेस पर आपकी जीरो वोल्ट होती है। अगर पीएनपी ट्रांजिस्टर के बेस को अगर जीरो वोल्ट मिलती है तो क्या होता है कि आपकी ये जो एमीटर को जो 14 वोल्ट आई हुई है ये कलेक्टर को पास हो जाती है, एमीटर टू कलेक्टर ये पास होती है और ये डायोड और रजिस्टर के थ्रू मॉसफेट के गेट को इनेबल करती हैं। जैसे ही मॉसफेट का गेट इनेबल होता है तो ये जो पॉजिटिव जो 48 वोल्ट हैं ये आपकी ड्रेन टू सोर्स जो है पास होती है और ड्रेन टू सोर्स पास होने के कारण ये मोटर वायर मोटर आपकी रन करती है। लेकिन मोटर को भी जो है सिग्नल हमें पॉजिटिव नेगेटिव के रूप में यानी कि पीडब्ल्यूएम के रूप में चाहिए होता है, इसलिए उसको भी जो है लगातार 48 वोल्ट नहीं दी जाती। इसलिए क्या होता है, एक बार के लिए इस मॉसफेट को ऑन किया जाता है, फिर इस मॉसफेट को ऑफ करके दूसरी साइड की जो आपके लोअर चैनल है उस साइड की मॉसफेट को ऑन किया जाता है। तो उसके लिए क्या करना होता है, वापिस से यहाँ नेगेटिव का सिग्नल आता है इस ट्रांजिस्टर पे एमसीयू से, और जैसे ही नेगेटिव का सिग्नल आता तो ये आपका ट्रांजिस्टर वर्क नहीं करता है, क्योंकि ये एनपीएन ट्रांजिस्टर है। इस पे अगर नेगेटिव का सिग्नल आएगा तो ये कोई वर्क नहीं करेगा, वर्क नहीं करेगा तो यहाँ फिर से आपकी जो है 14 वोल्ट आ जाती है पीएनपी ट्रांजिस्टर के बेस के ऊपर। अगर पीएनपी ट्रांजिस्टर के बेस को अगर 14 वोल्ट मिलती है तो आपका ये भी ट्रांजिस्टर जो है वर्क नहीं करेगा, और वर्क नहीं करेगा तो ये जो आपकी एमीटर को चौदह वोल्ट ही कलेक्टर को नहीं जाती है, पास नहीं होंगी तो यहाँ कलेक्टर पे क्या हो जाएंगे आपकी जीरो वोल्ट। अगर कलेक्टर पे जीरो होंगी तो इस ट्रांजिस्टर के बेस पे भी क्या होंगे, जीरो वोल्ट। अगर इस आपका पीएनपी ट्रांजिस्टर है इसके बेस पे अगर जीरो वोल्ट होती है तो क्या होगा, जो आपका गेट जो चार्ज हुआ था, जो गेट पे जो आपकी वोल्टेज आई थी वो क्या होंगी, एमीटर टू कलेक्टर ग्राउंड हो जाती हैं। वो सारी क्या होती हैं, एमीटर टू कलेक्टर जो है ग्राउंड हो जाती हैं, और आपकी मॉसफेट क्या होती है वापस डिस्चार्ज हो जाती है। तो ऐसे ही जो है ये हम ऐसे बोल सकते हैं कि ये जो आपका जो ट्रांजिस्टर है, एक पीएनपी जो ट्रांजिस्टर इसके अंदर लगा हुआ है, ये मॉसफेट को डिस्चार्ज करने के लिए है, और ये वाला आपका जो दूसरा ट्रांजिस्टर है ये मॉसफेट को चार्ज कर रहा है, और ये आपका जो है इन इस ट्रांजिस्टर को जो है ऑपरेट कर रहा है। इस प्रकार का जो है आपका सर्किट जो है मॉसफेट को जो है आपका अपर जो ड्राइवर सेक्शन है वो काम करता है कि यहाँ से आपका जैसे ही वन का सिग्नल आता है तो आपका जो है मॉसफेट इनेबल हो जाता है, जैसे ही यहाँ जीरो का सिग्नल आता है तो आपका मॉसफेट फिर से जो है जो है डिस्चार्ज हो जाता है। इसी प्रकार आपका मॉसफेट जो सेक्शन है, अपर ड्राइवर सेक्शन है, वो काम करता है। तो ऐसे जो है आपका जो मॉसफेट जो आपका कंट्रोलर है इसका आप ऐसे जो है इस आपके कंट्रोलर का जो है अपर साइड का ड्राइवर सेक्शन काम करता है। ऐसा ही आपका बोर्ड के अंदर भी है, जो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको ट्रेस करके दिखाएंगे कि किस प्रकार से ये आपकी कहाँ ये ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, कौन-कौन से रजिस्टर लगे हुए हैं, वो सब भी हम नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे। अगर और भी किसी सेक्शन के बारे में अगर आपको कंट्रोलर के बारे में जानना हो तो हमें आप कमेंट्स कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।